नमस्कारम। मैं Dr. Rekha Verma, सह आचार्य राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। आज हम बात करते हैं हिंदी साहित्य बीए द्वितीय वर्ष के प्रथम प्रश्न पत्र में। विषय है केशव की संवाद सौष्ठव। आइए आज इसमें विषय पर संवादों के ऊपर हम विस्तार से बात करते हैं। केशव के प्रति कठोर व्यवहार रखने वाले आलोचकों ने भी केशव की संवादों की प्रशंसा करते हुए उन्हें संवाद योजना में अद्वितीय कवि कहा है। हिंदी का कोई भी कवि इतनी सफलता से संवादों को वातावरण के अनुकूल, तरल और भावानुकूल बनाने में सफल नहीं हो सका है। नाटकों में कुशल संवाद तो रहते ही हैं, परंतु महाकाव्य में संवाद योजना का सफल एवं नाटकीय प्रयोग करके केशव ने <coughs> काव्य के क्षेत्र में एक नई उपलब्धि प्रस्तुत की है। सच पूछा जाए तो रामचंद्रिका महाकाव्य की सर्व सुलभ सुलभ वस्तु उसकी संवाद योजना ही है। काव्य में संवादों के सफल प्रयोग से उसकी कथा वस्तु का प्रसार होता है, पात्रों की चरित्र का विकास होता है और कथा वस्तु में रोचकता तथा कथा प्रवाह की मार्मिकता आ जाती है। अतः संवादों की तीन विशेषताएं मानी जा सकती हैं। एक, वे काव्य की कथा वस्तु की अभिवृद्धि करें। दो, वे काव्य में वर्णित पात्रों के चरित्र विकास में सहायक हों। और तीसरी, वे काव्य की कथा वस्तु को रोचक एवं ग्राह्य बनाएं। इन विशेषताओं के आधार पर उन्हीं संवादों को प्रभावशाली माना जाता है जो स्वाभाविक तथा वक्ता की मनोदशा के अनुकूल हों। उनमें हृदय की स्थिति के अनुकूल ही शब्दों की संयोजना की गई हो, वे स्वाभाविक एवं नाटकीय हों। कुशल संवाद योजना में वही कवि सफल हो सकता है जिसे संसार का व्यवहारिक ज्ञान हो, जो उपयुक्त और अनुपयुक्त अवसर की पहचान रखता हो। कुशल संवादों के बल पर ही पात्रों में सजीवता और उनके चरित्र में आकर्षण उत्पन्न होता है। रामचंद्रिका के इस गुण के कारण उनके पात्र मानस के पात्रों से भी अधिक सजीव और आकर्षक बन पड़े हैं।
बाबू गुलाब राय ने केशव के संवादों की तीन प्रमुख विशेषताएं बताई हैं। एक, केशव ने अपने संवादों में पात्र निर्देश को काव्य का अंग नहीं बनाया, नाम बाहर ही लिख दिए हैं, जिससे काव्य में नाटकीयता नाटकीयता के दर्शन होने लगे। <coughs> दूसरा, पात्रोचित शिष्टाचार का निर्वाह सफलता से हुआ है। इसका मुख्य कारण यह है कि केशव दरबारी कवि थे। राजनीतिक विषयों में उनकी निजी रुचि अवश्य रही होगी। इंद्रजीत सिंह के दरबार में रहने के कारण केशव में राज्यसभा विषयक चातुर्य और राजनीतिक कार्यों का स्वानुभूत अनुभव प्राप्त हो गया था। इसी से उसमें अद्भुत वाक्पटुता भी आ गई थी। राजनीतिक दाव पेचों की उक्तियां केशव ने अपने महाकाव्य में कई स्थलों पर व्यक्त की हैं। रावण अंगद संवाद, रावण हनुमान संवाद इस दृष्टि से बहुत ही सुंदर तथा रोचक हुए हैं। इसी प्रकार अन्य संवाद भी बहुत ही सरस, सजीव तथा आकर्षक हुए हैं। तीसरा रूप है पात्र तत्काल उचित उत्तर देते हैं। यह पात्रोचित आशुवादिता केवल केशव के वाकचातुर्य की परिचायिका है। जैसे रे कपि कौन तो अक्ष को घातक दूत बलि रघुनंदन जू को, को रघुनंदन रे त्रिशरा खर दूषण दूषण भूषण भू को। केशव के संवादों की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि कथा प्रवाह के साथ ही संवाद छोटे छोटे शब्द छंदों में निर्मात हो, निर्मित होता है और वर्णन के साथ ही छंद बड़े होने लगते हैं। पर पात्रानुकूल शिष्टाचार का सर्वत्र पालन हुआ है। <coughs> उदाहरण के लिए विश्वामित्र दशरथ संवाद को ले हैं लेते हैं। विश्वामित्र राजा दशरथ से याचना करने आते हैं, अतः उनकी वाणी में याचक जैसे शब्दों का ही प्रयोग किया गया है। राजन में तुम राज बड़े अति, मैं मुख मांगो सुदेव महामती। अपने कुल, शील और मर्यादा के कारण दशरथ के हृदय में उत्पन्न विवशता का कैसा मूर्त और रूप चित्रित हो उठा है। उदाहरण है, प्राण दिए घन जाहि दिए सब, केशव राम न जाई दिए अब।
राम की मुख से अपनी प्रशंसा सुनकर जनक जी को भी शिष्टाचार वश विनम्र एवं दीन वचनों का ही उच्चारण करना चाहिए और वही उन्होंने किया है। हमको बपुरा मुनि सुनिए ऋषिराई, सब गाँव छह सातक की ठकुराई। परशुराम और राम का संवाद भी अत्यंत मर्यादित है। प्रारंभ में परशुराम द्वारा राम की प्रशंसा और राम द्वारा विनम्रतापूर्वक उत्तर कितनी सजीव और मार्मिक हैं। परशुराम जी का संवाद है। सुनी रामचंद्र कुमार मन वचन कीर्ति उदार। राम कहते हैं, भृगुवंश के अवतंस मुनिवृत्ति है के ही अंश। यहाँ परशुराम और लक्ष्मण का वह स्वरूप तो नहीं है जो मानस में अंकित किया गया है, फिर भी लक्ष्मण द्वारा परशुराम को मातृहति कहकर अपने उद्धत स्वभाव का परिचय दिया है। जैसे परशुराम कहते हैं, क्षत्रिय कुल है कि वैनन दीन रची, कोटि करो उपचार न केसु मीच बचो। लक्ष्मण कहते हैं, क्षत्रिय द्वे गुरु लोगन के प्रतिपाल करें, भूले ही तो तिनके गुण औगुण जीन धरें। तो हमको गुरुदोष नहीं अब एक रति, जो अपनी जननी तुम्हें सुख पाए हती। परशुराम जी कहते हैं, लक्ष्मण की पुरी खान कियो पुरुषारथ सो न कहो परई। बेस बनाई कियो बनितानी को देखत केशव रहो रही। कूर कुठार निहार तजो फल, ताको यही जो हियो जरे। आज ते केवल ताको महादिक छत्रिन पे जो दया करी। राम उत्तर देते हैं, भृगुकुल कमल दिनेश सुनी, जीत सकल संसार, क्यों चले ही इन सुसुन पे डारत हो जस भार। यहाँ पर लक्ष्मण की वक्रता, परशुराम की व्यंग्यपूर्ण क्रोधशीलता और राम की चातुर्यपूर्ण गंभीरता स्पष्ट व्यंजित होती है। अंतर केवल इतना है कि तुलसी ने अपने राम को मर्यादा से हटने नहीं दिया है। वे शुरू से अंत तक विनम्र और गंभीर ही बने रहे हैं, पर केशव के राम गुरु निंदा सुनकर उत्तेजित होकर परशुराम जी को युद्ध के लिए भी ललकारने लगे हैं, जो उनकी कुलशील और पौरुष के लिए सर्वदा उपयुक्त कार्य था।
शूर्पणखा ने राम की जो प्रशंसा की है वह कितनी स्वाभाविक और मनोवैज्ञानिक है, क्योंकि वह राम को अपने जाल में फंसाना चाहती है और इसके लिए प्रशंसा को छोड़कर और कोई मार्ग ही नहीं है। किन्नर हो नर रूप विच्छिन्न जज को स्वच्छ शरीरन सो है, चित्त चकोर के चंद के धो मृगलोचन चार विमान रोहो। अंग धरे की अनंग को केशव अंगी अनेकन के मन मोहो, वीर जटान धरे धनुवान लिए बनिता वन में तुमको हो। इस चातुरी से भरे प्रश्न का राम भी चातुर्यपूर्ण उत्तर देते हैं। हम हैं दशरथ महीपति के सुत, शुभराम सुलक्षण नामक संजुत, यह शासन दिए पठे प्रकानन मुनि फालो घायलो राक्षसगण। अपना परिचय देने के साथ साथ राम वन में आने का अपना प्रयोजन भी बता देते हैं। मुनियों की रक्षा और राक्षसों का नाश, इस प्रयोजन कथन द्वारा प्रकारांतर से वे शूर्पणखा को यह भी सूचित कर देते हैं कि जिस रावण की तुम भाग भगनी हो उसी को मारना हमारा परम लक्ष्य है, अतः मेरा तुमसे किसी भी प्रकार संबंध नहीं हो सकता। मानस में भी शूर्पणखा राम को देखकर अत्यंत कामातुर होकर उनसे विनीत शब्दों में प्रणय निवेदन करने लगी है। तुम तुम सम पुरुष न मोहन मौसम नारी, यह संयोग विधि रचा विचारी। उसने यह भी कहा कि उसे अब तक कोई उपयुक्त पुरुष नहीं मिला था, इसलिए वह कुंवारी ही रही। पर उस वाचाल एवं लंपट स्त्री से तुलसी की राम ने अधिक बात करना अच्छा नहीं समझा और अहि कुमार मोर लघु भ्राता कहकर लक्ष्मण जी के पास उसे धकेल दिया। केशव के राम मर्यादा पुरुषोत्तम अवश्य हैं, पर तुलसी के राम की तरह इतने संकोची नहीं कि समय आने पर किसी कुलट स्त्री को करारा उत्तर न दे सकें। चंद्र प्रवाह के लिए अंगद रावण संवाद का उदाहरण है। राम की कहा काम कहा, रिपुजीत ही कौन कवे रिपुजीत्यो कहा। बाली बलि छलसों भृगुनंदन गर्भ हरियो द्विजदीन महा, दीन सुक्यों छति छत्र हतियो बिनु प्राणन है है राज कियो। है है कौन वह बिसरियो जिन खीलत ही तुम्हें बांध लियो।
रावण की इस कथन में राजनीति के दाव पेच को कितनी सुंदर व्यंजना प्रतिलक्षित होती है। देहि अंगद राज तो कहो, मारी बानर राज को, बांध देही विभीषण हूँ अरु फोरी सेतु समाज को। पूछ जा रही अच्छे रूप कोई पाई लागे रुद्र के, सिय को तब देहु राम ही पार जाई समुद्र के। भरत जी के कहने पर कि मुनि बालक हो तुम यज्ञ करावो, इसमें गर्भित व्यंग ध्वनि का अभिप्राय समझकर बालक कुश अपनी प्रत्युत्पत्त बुद्धि से अपने दार्शनिक ज्ञान का परिचय देता है। बालक वृद्ध कहो तुम काको, देहनि को कितो जीव प्रभा को, है जड़ देह कहे सब कोई, जीव सो बालक वृद्ध न होई। लव के द्वारा विभीषण के प्रति कहे गए दोहे में कितना तीखा व्यंग और कितनी मर्म भेदनी कटुक्ति है। उदाहरण है, को जाने के बार तू कही न है न है न माए, सोई ते पत्नी करी मौनु पापिन की राय। जहाँ तक संवाद योजना की बात है, यह असंदिग्ध रूप से कहा जा सकता है कि केशव इस क्षेत्र में तुलसी से आगे बढ़े हुए हैं। केशव एक दरबारी कवि थे, उन्हें प्रत्येक क्षण नव-नव संवादों का अनुभव होता रहता था और यही कारण है कि उनके संवादों में अधिक सजीवता है। वैसे तुलसी के भी परशुराम लक्ष्मण संवाद और अंगद रावण संवाद कम मार्मिक नहीं है, परंतु उनमें इतनी व्यापकता और सजीवता नहीं आने पाई है जितनी कि केशव के संवादों में विद्यमान है। जायसी के राजा गजपति संवाद, रत्नसेन पद्मावती संवाद आदि में जायसी ने अपने सूफी सिद्धांतों को भरने का प्रयास किया है। अतः उनमें तीव्रता के दर्शन न होकर गंभीरता के ही दर्शन होते हैं। जायसी के संवादों में प्रत्येक पात्र एक लंबा व्याख्यान सा देता हुआ दृष्टिगोचर होता है, जिससे उनमें नाटकीयता बिल्कुल नहीं आ पाई है। वहाँ पर पात्र की अपेक्षा कभी अधिक बोलता है। तुलसी के संवादों में सजीवता कम है। परशुराम संवाद में केशव ने पूर्ण शिष्टाचार का निर्वाह किया है, जिसमें तुलसी सर्वदा असफल रहे हैं। तुलसी ने हनुमान रावण संवाद में हनुमान के मुख से जो सठ, मूढ़, अधम आदि शब्दों का प्रयोग कराया है, वह शिष्टाचार की दृष्टि से सर्वथा अनुचित और असंगत है।
हिंदी साहित्य में कहीं भी केशव के संवादों से समानता रखने वाले संवाद नहीं मिलते और इस दृष्टि से केवल केशव का स्थान निर्विवादतः सर्वोच्च स्वीकार किया गया है। केशव के प्रति कठोर दृष्टिकोण रखने वाले आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी उनके संवाद सौष्ठव की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए कहा है। रामचंद्रिका में केशव की सबसे अधिक सफलता मिली है संवादों में। इन संवादों में पात्रों के अनुकूल क्रोध, उत्साह आदि की व्यंजना भी सुंदर है। जैसे लक्ष्मण, रावण, राम परशुराम संवाद तथा संवादों में वाक्पटुता और राजनीतिक की दावपेच का आभास भी भावपूर्ण है। उनका अंगद संवाद, रावण अंगद संवाद तुलसी के संवाद से कहीं उपयुक्त और सुंदर है। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास नामक पुस्तक में श्री हंसराज अग्रवाल लिखते हैं, केशव को संवादों में सबसे अधिक सफलता प्राप्त हुई है। केशव की वाक्पटुता का प्रमाण हमें उनके संवादों से प्राप्त होता है। रामचंद्रिका में वर्णित संवाद पात्रों तथा रसानुकूल भाषा के कारण अत्यधिक सरस और सजीव बन गए हैं। पात्रों के अनुकूल क्रोध, उत्साह आदि की व्यंजना भी सुंदर बन पड़ी है। इसी विषय में डॉक्टर गोपीनाथ तिवारी का भी मत उल्लेखनीय है। उनकी अर्थात केशव की वाक्पटुता उनके कई संवादों को सजीव और सशक्त बना देती है। उनके विश्वामित्र जनक, रावण बाणासुर, लवकुश शत्रुघ्न, हनुमान विभीषण संवाद और अंगद रावण संवाद अधिक सुंदर बन पड़े हैं। सुमति विमति संवाद तो अलंकार भाव से अत्यंत आक्रांत होकर कुरूप बन गया है। अंगद रावण संवाद में आचार्य केशव ने राज्यसभा के अनुभव का खुलकर उपयोग किया है और राजनीतिक दाव पेचों का पासा फेंका है। इस प्रकार यही कह सकते हैं कि यद्यपि जायसी, तुलसी आदि सभी कवियों ने संवाद तो लिखे हैं, पर इस कला में केशव ही सबसे अग्रणी रहे हैं। उन्होंने रामचंद्रिका में अनेक संवादों की योजना की है और उनके कारण उसमें नाटक की सी सजीवता आ गई है। धन्यवाद।